जब मैं आपसे ऐसे जीवों के बारे में पूछता हूँ जिन्होंने इंसानों से पहले राज किया था तो आपका जवाब होगा डायनासोर। डायनासोर बहुत बड़ी छिपकलियाँ होती थी जिन्होंने अर्थ पर मिलियंस ऑफ़ ईयर्स तक राज किया है। बट क्या डायनासोर पहले ऐसे जीव थे जिन्होंने अर्थ पर राज किया है? और क्या डायनासोर से भी पहले ऐसे कुछ जीव हुआ करते थे जो अर्थ पे राज कर चुके हैं और जिनके बारे में हम नहीं जानते हैं? डायनासोर ने ही भले ही मिलियंस ऑफ़ सालों तक राज किया हो, बट उनसे पहले भी कई ऐसे जीव थे जो अर्थ पर राज किया करते थे। इनफैक्ट लाइफ डायनासोर से भी मिलियंस ऑफ़ ईयर पहले आ चुकी थी। उस समय लाइफ कई शेप्स और कई अलग अलग रूपों में हमारे सामने आई थी। डायनासोर के पहले के इस समय को हम Carboniferous पीरियड कहते हैं। उस वक्त अर्थ रेन फॉरेस्ट में कवर था और अर्थ के एटमॉस्फेयर में आज के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा ऑक्सीजन थी। अब इस Carboniferous पीरियड में कई अजीबोगरीब और विशालकाय जीव रहा करते थे, जैसे Diploceraspis, जो कि एक स्वाम्पी इलाके में रहने वाला जीव था। अगर आप जानना चाहते हैं कि ये जीव दिखता कैसे था तो आप एक salamander को इमेजिन करिए, जो तीन से चार फीट लंबा हो और जिसका सर एक boomerang की तरह हो। तो जिस जीव की छवि आपके दिमाग में बनी, वही है Diploceraspis. आपको कैसा लगेगा जब आपके सामने एक ऐसा ही जीव स्वाम्पी इलाके में आपको मिले? अब Carboniferous पीरियड में कई amphibian तो थे ही, बट उनके साथ साथ जाइंट इंसेक्ट भी रहा करते थे। एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन ज़्यादा होने की वजह से इंसेक्ट्स का साइज़ काफ़ी ज़्यादा बड़ा होता था आज के मुकाबले, जैसे मेगान्यूरा। मेगान्यूरा एक जाइंट ड्रैगन फ्लाई है। यह अर्थ के prehistoric swamps में पाई जाती थी और इनका साइज़ एक ईगल के बराबर होता था। अब मेगान्यूरा थोड़ा डरावना लग रहा होगा, बट उस ज़माने में एक सेंटीपीड भी रहा करता था, जिसका नाम था एंथ्रोप्लेरा, जिसका साइज़ आठ फीट तक होता था। और अगर ये काफ़ी नहीं है आपको डराने के लिए, तो साइंटिस्ट को लगता है कि उस ज़माने में कैट साइज स्पाइडर्स भी हुआ करती थी। टाइम के साथ साथ रेप्टाइल्स इवॉल्व होते गए और अर्थ का टेम्परेचर भी धीरे धीरे गर्म और ड्राई होने लगा। इससे जन्म हुआ फ़र्स्ट डायनासोर का, और उसके बाद dinosaurs ने पृथ्वी पर मिलियंस ऑफ़ ईयर्स तक राज किया और उसके बाद की स्टोरी को तो हम जानते ही हैं।